नमस्कार, Apka Akhbar के YouTube channel पर आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रदीप सिंह। पाँच राज्यों के विधानसभा चुनाव के एग्जिट पोल के नतीजे आ गए। इंडिकेशन जो है वो बड़ा साफ है और मेरी समझ से जो इंडिकेशन है उसके हिसाब से पाँच में से चार राज्यों में भारतीय जनता पार्टी की सरकार की वापसी हो रही है। पंजाब का मामला मुझे अभी फ़िलहाल तो समझ में नहीं आ रहा है, इसलिए कि आम आदमी पार्टी को जितनी बढ़त दिखा रहे हैं अगर वो सचमुच है तो थोड़ी चिंता की बात है। इसलिए नहीं कि मेरा आम आदमी पार्टी से कोई व्यक्तिगत राग द्वेष है, लेकिन वो जिस तरह की राजनीति करती है वो किसी बॉर्डर स्टेट के लिए थोड़ा चिंता की बात है। लेकिन पिछले पिछले चुनाव को अगर 2017 को याद करें आप, तो उसके बाद भी जो एग्जिट पोल के नतीजे आए थे वो आम आदमी पार्टी को ऐसी ही सीटें दिखा रहे थे। तो मुझे मालूम नहीं कि उस बार गलत हुआ था तो इस बार भी गलत हो जाए, ये ज़रूरी नहीं होता है। लेकिन अगर ये सही है तो आम आदमी पार्टी की सरकार बनने जा रही है पंजाब में। दिल्ली से बाहर पहली बार आम आदमी पार्टी सत्ता में आएगी। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण चुनाव उत्तर प्रदेश का। उत्तर प्रदेश में जैसा मैंने कल कहा था, इतिहास बन रहा, बन गया है समझिए। भारतीय जनता पार्टी की सरकार वापस आ रही है, इसमें मुझे कभी किसी समय एक क्षण के लिए भी जो है शंका नहीं हुई थी। सब बात कुल मिलाकर ये थी कि सीटें कितनी, इसी पर कुल कुल सारी बहस थी। लेकिन एक वर्ग था जिसने मान लिया था कि अखिलेश यादव की समाजवादी पार्टी की सरकार बन चुकी है, और कल शाम तक एग्जिट पोल के नतीजे आने से पहले तक अखिलेश यादव से जिन लोगों की बातचीत हुई, अखिलेश यादव का दावा था कि उनकी पार्टी 250 सीट लेकर सरकार बनाने जा रही है। तो हरिशंकर परसाई का एक लेख है जिसमें उन्होंने कहा भी है कि सबसे बड़ा आत्मविश्वास जो है वो मूर्खता का होता है। तो इस लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम में ऐसे लोगों की कमी नहीं है जो पहले चरण से शुरू हो गए थे कि बीजेपी गई, और आज की तारीख में स्थिति उनकी ये है कि सब धराशायी है, समझ में नहीं आ रहा है, मानने को तैयार नहीं है उनकी। जैसे मैं पंजाब के बारे में कह रहा हूँ, वो लोग उत्तर प्रदेश के बारे में कह रहे हैं कि ये गलत हो जाए, ये उम्मीद कर रहे हैं कि शायद मतलब ये उल्टा इसका नतीजा निकले, जो भी हो। लेकिन उत्तर प्रदेश में पहले दिन से बड़ा स्पष्ट था कि भारतीय जनता पार्टी YogiAdityanath के नेतृत्व में वापस आ रही है। लेकिन ये बात मैं कह रहा हूँ, भाजपा के बहुत से लोग कह रहे हैं, भाजपा का शीर्ष नेतृत्व कह रहा है, प्रधानमंत्री गृहमंत्री कह रहे हैं, पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष कह रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद पार्टी में एक दो सौ पंद्रह का क्लब था। जैसे आपको याद दिला दें, 2014 में 160 वाला क्लब था, 2019 में 220 वाला क्लब था, वैसे ही उत्तर प्रदेश में 180 वाला क्लब भी था, 180-90 वाला और दो सौ सवा दो सौ वाला। ये, ये, ये आंकड़े क्यों रखे जा रहे थे? ये पार्टी के अंदर से निकल रहे थे। इन आंकड़ों का एक ही मकसद था कि अगर सरकार आ भी जाए तो YogiAdityanath फिर से मुख्यमंत्री न बनने पाए। देखिए, जब आप अच्छा काम करते हैं, बड़ा काम करते हैं, तो कुछ कोलेटरल डैमेज भी होता है। तो योगी जी ने भ्रष्टाचार के खिलाफ जो काम किया, माफिया राज के खिलाफ जो काम किया, पारदर्शिता जो ले आए, तो उसका असर जो ऐसे तत्व थे उन पर तो पड़ा ही। पार्टी के अंदर भी जो लोग इस उम्मीद में थे 2017 में कि अपनी सरकार आ गई है, अब लूट की छूट होगी, जैसे समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी के नेता कार्यकर्ता सरकार आते ही सबसे पहले लूट में जुट जाते थे, जनता गई भाड़ में, वैसा ही हमारे, हमारे लिए भी वैसी ही छूट होगी। तो पता चला कि ये तो सब कुछ बदल गया है, ऐसा तो कुछ करने की गुंजाइश ही लगातार बंद की जा रही है। तब से वो लोग जो है कोप भवन में है, कार्यकर्ता नाराज़ है, ब्राह्मण नाराज़ है, किसान नाराज़ है, अति पिछड़ा नाराज़ है, दलित नाराज़ है, विधायक नाराज़ हैं, पार्टी का संगठन नाराज़ है, पार्टी का शीर्ष नेतृत्व जो मुख्यमंत्री बदलना चाहता है। आपने सुना है, एक कहावत है कि बीच दरिया में कभी घोड़ा नहीं बदला जाता। बीच दरिया में घोड़ा बद-, दरिया मतलब नदी, बीच दरिया में घोड़ा बदलने का मतलब होता है कि आपकी जान खतरे में पड़ जाएगी। इसका अपवाद भी हो सकता है, आप उत्तराखंड को देखेंगे तो ऐसा हुआ, लेकिन उत्तर प्रदेश जैसे राज्य में ये संभव ही नहीं था और ऐसी कोई बात ऊपर हुई भी नहीं थी। लेकिन अभियान चलाया गया कि YogiAdityanath को मुख्यमंत्री पद से हटाया जा रहा है, उसकी कोशिश हो रही है, उसकी तैयारी हो रही है, उसकी योजना बन रही है, खबरें प्लांट कराई गई और पार्टी के अंदर से सबसे ज़्यादा ऐसा बोलने वाले लोग थे। अब पार्टी में अब भी एक वर्ग है, विपक्ष जितना हतप्रभ है इन एग्जिट पोल के नतीजों से, जो, जो संभावना उसको लग रही है, उससे ज़्यादा नहीं तो उससे कम हतप्रभ नहीं है बीजेपी का एक वर्ग। पार्टी की सरकार दोबारा बनने जा रही है उत्तर प्रदेश में, यह चमत्कार हो गया। खुशी, खुश होने की बजाय कम सीटों की अपेक्षा की थी, ज़्यादा आ रही है, और ज़्यादा खुशी होनी चाहिए। लेकिन चेहरे देखिए तो ऐसा लगेगा कि जैसे पार्टी बुरी तरह से हार गई हो। मातम का माहौल है, उनके चेहरों पर शोक, संताप, गुस्सा, चिढ़ ये सब कुछ आपको दिखाई देगा। कौन है ये लोग जो बार बार पूरे चुनाव के दौरान आखिरी चरण तक ये कहते रहे कि कार्यकर्ता तो शिथिल हो गया है, कार्यकर्ता तो घर बैठ गया है, कार्यकर्ता नाराज़ है, कार्यकर्ता को क्या मिला पाँच साल में? ये सब कहने वाले, उन्होंने अब भी उम्मीद छोड़ी नहीं है। इसको आप जो है मूर्खता की पराकाष्ठा के अलावा और क्या कह सकते हैं? ये ये एक तरह की डेथ विश है, मृत्यु की आकांक्षा है। जहां जीवन मिल रहा है वहां आप मृत्यु ढूंढ रहे हैं। YogiAdityanath आज उत्तर प्रदेश के सबसे कद्दावर नेता हैं। उन्होंने उत्तर प्रदेश में एक इतिहास रचा है। उत्तर प्रदेश की भाजपा का जो राजनीतिक डीएनए है उसको बदला 2013 में पार्टी का प्रभारी होने के बाद AmitShah ने और मोदी की लोकप्रियता ने। उत्तर प्रदेश की के राजनीतिक डीएनए में बीजेपी इस तरह से कभी नहीं थी जैसा 2014 से आई है, और उसको और मजबूत और आगे बढ़ाया है YogiAdityanath ने अपनी ईमानदारी से, अपनी अपनी कुशल प्रशासन क्षमता से, पारदर्शिता से, योजनाओं को लागू करने की अपनी क्षमता से, माफिया के खिलाफ अपने अभियान से, और सबसे बड़ी बात, पुरुष, स्त्री, महिला, बच्चे सब में सुरक्षा की भावना। ये ये जो एक फैक्टर था ना, इसने बहुत काम किया है और ये समझ में नहीं आया इन लोगों को। बीजेपी के बहुत से नेता और विपक्ष, पूरा विपक्ष कह रहा हूँ तो समाजवादी पार्टी को समझिए, पूरा जाति के गणित में उलझा रहा कि यहाँ से इतने परसेंट ये जाति हमारे साथ है, वो उनके साथ है, ये इतने परसेंट हमारे साथ आएगी। ये पूरा चुनाव जाति का चुनाव था ही नहीं, ये पूरा चुनाव वर्ग का चुनाव था, क्लास का था। नए क्लास, पहले भी मैंने बताया था कि नए क्लास जो आप देखिए मोदी की राजनीति को समझिए, वो जाति की राजनीति से पूरे देश की राजनीति को बाहर निकालना चाहते हैं। इसने बड़ा नुकसान किया है। वर्ग की राजनीति जो है वो जाति को तोड़ती है। बीजेपी के जितने विरोधी हैं उनका उनका उनकी एक ही ताकत है, उनकी एक ही क्षमता है, उनकी एक ही तमन्ना है, चाहत है कि किसी तरह से चुनाव हमेशा जाति पर हो, क्योंकि उनको लगता है कि जैसे जाति टूटेगी भारतीय जनता पार्टी का जो है व्याप और उसका विस्तार और उसकी अपील बढ़ जाएगी। जाति में बांटकर हम उसको जो है सीमित कर सकते हैं। इस इस जो है संभावना को, ये जो ताकत थी विपक्ष की, उसको भी भोथरा कर दिया है प्रधानमंत्री NarendraModi, गृह मंत्री AmitShah और मुख्यमंत्री YogiAdityanath. ये जो तिकड़ी है ये भारतीय जनता पार्टी का नया चेहरा है, ये नई त्रिमूर्ति है भाजपा की। एक समय अटल आडवाणी जोशी थे, नारा लगता था भाजपा की तीन धरोहर, अटल आडवाणी मुरली मनोहर। लेकिन उस त्रिमूर्ति से ज़्यादा ताकतवर, ज़्यादा प्रभावी, ज़्यादा लोकप्रिय है ये त्रिमूर्ति। इसमें जिस तरह का सामंजस्य है, जिसको जो भूमिका मिली है वो उसको निभा रहा है। तो उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी, आप मान कर चलिए कि आने वाले दिनों में उत्तर प्रदेश के विकास की तो बात ही छोड़ दीजिए, उसमें जो परिवर्तन आएगा, जिस तरह का कायाकल्प होगा, वो कल्पनातीत है बहुत से लोगों के लिए। अगले पाँच साल मुझे तो कोई शक नहीं है कि YogiAdityanath फिर से जो है भाजपा के मुख्यमंत्री बनेंगे, कोई रोक नहीं सकता है। और जो रोक सकते हैं वो रोकना नहीं चाहते। वो दरअसल उनकी ताकत है, उनको आगे बढ़ा रहे हैं, उनको ऐसे लोगों से उनकी सुरक्षा का उन्होंने उपाय किया है और लगातार किया है, और ये संदेश सार्वजनिक रूप से दिया है कि हम साथ हैं। कौन प्रधानमंत्री हो, होगा जो उत्तर प्रदेश जैसे राज्य के नेता को, मुख्यमंत्री को इतना प्रमोट करे? आएँगे तो योगी ही। मुझे तो याद नहीं है कि किसी प्रधानमंत्री ने या इवन प्रधानमंत्री NarendraModi ने किसी और राज्य में किसी मुख्यमंत्री के लिए ये शब्द इस्तेमाल किया हो, इस तरह का नारा लगाया हो। इसके बाद भी कुछ लोगों की आंखें बंद हैं। दरअसल शब्द गलत है, आंखें बंद नहीं है, उन लोगों के दिमाग बंद हैं। ये ये जो ऐसे लोग हैं विघ्न संतोषी, जिनको विघ्न में जो है संतोष मिलता है, मज़ा आता है, प्रसन्नता होती है। ये भारतीय जनता पार्टी का ऐसा रूप है जिसने इस पूरे चुनाव में विष घोलने की पूरी कोशिश की अपनी ओर से। विपक्ष जितने जो है, जितनी कमजोरियां भारतीय जनता पार्टी के कैंपेन में ढूंढ सकती थी, उसके खिलाफ जो कुछ बोल सकती थी, उससे ज़्यादा पार्टी के अंदर से बोला जा रहा था। मीडिया को फीड करने वालों में पार्टी के अंदर के लोग थे। ऐसे लोगों की पहचान होना ज़रूरी है। असल में हुआ ये ना कि जब माफिया के खिलाफ, भ्रष्टाचार के खिलाफ ये सब अभियान चला, तो उसमें उसमें बहुत से लोगों का सपना जो है चकनाचूर हो गया। वो जो कमाई का, भ्रष्टाचार का, लूट का योजना, लूट की योजना बनाकर बैठे थे, वो सब ध्वस्त हो गया। तकलीफ उसकी है। तकलीफ ये है कि हमारी सरकार है, फिर भी हमको कमाने का मौका नहीं मिल रहा है। ऐसे लोगों की एक गोल बन गई। तो भारतीय जनता पार्टी की जो प्रचंड जीत की संभावना एग्जिट पोल्स से निकली है, जो व्यक्त की जा रही है, उसके कारण विपक्षी खेमे में ही नहीं, घर के कुछ लोगों में भी खलबली है। उनको समझ में नहीं आ रहा है रिएक्ट कैसे करें। वो अपना दुख छिपा नहीं पा रहे कोशिश करने पर भी। वो जो जिस तरह से मैंने पहले वीडियो में कहा था कि पार्टी ने उस तरह से चुनाव नहीं लड़ा जैसे लड़ना चाहिए था। प्रदेश संगठन ने जो रायता फैलाया उसको अपने पसीने से समेटा AmitShah ने। प्रधानमंत्री की रैलियों, मुख्यमंत्री YogiAdityanath की रैलियों, इन तीनों ने मिलकर जो है वो, वो जो बिखराव था उसको समेटा। नाव में जितना छेद करने की कोशिश हुई कभी पानी भरने नहीं दिया नाव में। तो ये उत्तर प्रदेश की जीत प्रदेश के लोगों की है। एक वीडियो में मैंने पहले कहा था कि ये चुनाव जनता लड़ रही है, अगर बीजेपी लड़ रही होती तो हार गई होती। ये चुनाव जनता लड़ रही थी इसलिए बीजेपी जीत रही है। ये पहला मौका है जब मैं देख रहा हूं कि जो पार्टी जीतती हुई दिख रही है, जिसकी जीत लगभग तय है, दस तारीख को उसकी औपचारिक घोषणा होनी है, उसके कार्यकर्ताओं के, नेताओं के एक वर्ग में मायूसी है, उदासी है। ऐसा आपने पहले कभी नहीं देखा होगा। दरअसल ईमानदारी से बहुत से लोग डरते हैं। ईमानदारी सबको पसंद नहीं आती है, जितना हो सकता है उसका विरोध करते हैं। ईमानदार आदमी बेईमानों के मन में खटकता है, वो हर कोशिश करते हैं उसको कमज़ोर करने की। लेकिन ईमानदारी जब कन्विक्शन में हो, आपके स्वभाव का दूसरा अंग हो, तब ऐसे लोगों को कामयाबी नहीं मिलती। और वही उत्तर प्रदेश में हो रहा है। तो जो लोग इस उम्मीद में हैं, ये सपना देख रहे हैं कि 10 तारीख को रिज़ल्ट आने के बाद भी हो, हो सकता है YogiAdityanath मुख्यमंत्री न बने, उनको थोड़ा ठंडा पानी पीना चाहिए, दिमाग शांत करना चाहिए। उनको समझ में नहीं आ रहा है कि उनकी इस इच्छा का मतलब क्या है। ये, ये ऐसे लोग हैं जो घर जलाकर तापने वाले हैं। इनको खुद के लिए आँच चाहिए, उसके लिए घर अपना जलाना पड़े तो कोई हर्ज नहीं। तो इसलिए मैं बार-बार कहता हूँ कि हमेशा घर के दुश्मनों को की पहचान ज़्यादा ज़रूरी है। बाहर का दुश्मन दिखाई देता है दूर से, घर का दुश्मन जब तक दिखाई देता है, समझ में आता है, कई बार देर हो जाती है। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।